बच्चो आज अम लोग नेया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं हीट एंड थर्मोडानिमिक्स जिसे हम लोग अचारब में पढ़ रहेंगे एक थर्मलर एक्सपेंशन फिर कईलॉरी में ही और फिर। ट्रांसफर जिसमें कंडक्शन रिडिएएशन और कंवेक्शन और फिर आता है thermodynamics तो आज हम लोग स्टार्ट करने जाना थर्मल एक्सपेंशन तर्मल एक्सपेंशन थर्मल एक्सपेंशन और थर्मल एक्सपेंशन में एक लाइन लिखेंगे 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 लि most of the substance expand when they are heated when metal is heated when metal is heated then heat energy then heat energy then heat energy is absorbed then heat energy is absorbed and amplitude of vibration and amplitude of vibration of atom or molecule amplitude of vibration of atom or molecule increases increases about their mean position about their mean position about their mean position about their mean position paragraph change करके लखें in the result in the result average separation in the result average separation between molecule in the result average separation between molecule also increases in the result average separation between molecule also increases right तो क्या करें generally जो metal होते हैं metal वो expensive material होते हैं like steel, aluminum iron tungsten, brass, copper ये सा material कैसे हैं expensive material है मतलब अगर इनका temperature हम बढ़ाएंगे इनने heat energy देंगे तो इनकी length क्या कर जाएगी increase कर जाएगी उसकी बज़ाया हमने बताई है कि जब भी हम heat energy देते हैं तो जो metal के particle होंगे वो heat energy को absorb करेंगे और mean position के about उनके vibration का जो amplitude है वो बढ़ जाएगा और हम देखेंगे दो निरेस पार्टिकल की बीच का जो gap ता वो बढ़ जाता है और हमें metal की length area या volume बढ़ हुआने दे आता है तो हमारे surrounding में तीन तरीके के object होते हैं एक one dimensional एक two dimensional और एक three dimensional तो हम लोग उन metals की बात कर रहे हैं जो expensive material हो अब हम लोग का जो focus हो किस material पे जो expand करने जा रहे हैं और बो जनरली metals होते हैं तो अगर हम बात करें कि मानलो को में में रहे हैं जोसे में बनेंटल अने जिसमें केवाल लेंठ तो उसका जो एक्स से नम बढांगे वह लेंद के लोग के लाँ पढ़ेंगे उसे वो लेंगे लिनियर एक्समेंट संत तो अब one dimensional object के लिए होगा तो समस्ते जरा मालों आपसे का है हमारे पास ये एक रोड है ये एक रोड है इस रोड की लेंथ है इनिशियल लेंथ मालों लोट है at initial temperature टी नौट डिडिरीश सल्सियस टी नौट डिग्रीश सल्सियस पर इस रोड की लेंथ है कितनी एल नॉट ठीक है और इसका मटेरियल एक्समेंसबल मटेरियल हम इसका तेमपरेचर डिल्टा टी राइस करने चले अज़ा टेमपरेचर बढ़ाएंगे तो लेंद बढ़ेगा पुटमपरेचर घटाएंगे तो लेंद कॉंट्रेक्ट कर जाएगी राइट यानि जब हम कूल करेंगे भाडी को तो length contract करेगा हीट करेंगे दो बढ़ेगा एक्सपैंसन का हमाउंट होता है एक्सपैंसन आका माउंट यानि देल्टायल वह किन बातों पर डिपेंड करता है यह देल्टायल मतलब इन क्रीज इन लैंग्शिए लैंट गटा ओके तो लेल्टा लेंद कम हो जाएगी तो मैं तुम जोंगा डेल्टा टी हमने बढ़ाया तो लेंदध बढ़ेगी तो डेल्टा ये वेक्टिजेश पर करता है तो डेल्टा ये डार्क ली प्रोश्वनल्टी इनिशियल मतलब हमने दो ऩो iron की Maarорт दोनों material एक हमने 10 मीटर काल लिया एक हमने 20 मीटर कर दियो कि कि दोनों को 50-50 ृच्प क्या दोनों का loves 2 अच्प डिग्रिफ बढ़ाइग हम ने जो सी तक रोट तो हम गगणे दस मीटर बाली रोड अगर मपढ़ती है तो 20 मीटर बाली 2x मपढ़ती है यानि मदलब अगर हम दो रोड लेले नहीं की सेम लेंद के लेलें दोनों एलूमियम है सेमलेंथ है और हमने एक को गरम कर पपचास पपंडर टिगरी वह थologिट रॉससे hoor प्रफ्ट बड़ेगा तो अगत कि अगर्म किया वह थे स्टेंग किसे प्रृत टौक्ट र tbsp टाँगे ट्हडरियों से ममटनेश्र ने एक लाए अलुमिनियाम और एक लाए आयरन हमने दोनों की इनिशियल लेंद्ट एक-एक मीटर की रॉट ली हमने दोनों का टेमपरिचर भी बराबर बराबर बढ़ाया तो हम देख रहें तब भी आयरन का लेंद कम बढ़ रहा है। है एल्मिणियम का ज़्यादा बढ़ रहा कैसी की बड़ा इसका मतलब एक फैक्टर और है जिस पर एक्सपेंशन का मांट करता है और वोगत रहेम anar जिसके लिए हम लोंगेशट्पान करेंगे गिसे अल्फा से रिप्रेजेंट करेंगे यानि हम ऐसे बोलें दिस डिल्टा-L इस प्रोपोर्शनल टू इनिशियल लेंग्ड इन्टू टेम्परिचर डिफरेंस तो अगर हम प्रोपोर्शनल्टी अटा है तो एक कॉस्टेंट तो डिल्टा-L लेंग्ड विएक्वल डू एल इनिशियल अल्फाडेटा-D तो यह जब प्रोपोर्शनल्टी अटा तो यहां पर यह कॉस्टेंट आया वो कौन है अल्फा और यह अल्फा जो है वह लीनियर एक्सपेंशन कोफिशेंट है इसे हम लोग बोलेंगे लिनियर एक्सपेंशन कोफिशेंट और इसका यूनिट होता है पर डिग्री सेल्सियस I'll fake alpha की क्या हो निटोगली पार डिगरी सेल्सियस यह पर डिगरी कैल्विन जासे दोको यह मीटर होगा तो यह मीटर होगा कट जाएगा तो अलपा यह ओर ओडेल्टा डिनिशे आएगा तो पर डिगरी सेल्सियस लिनियर एक्सपन्सल कोपिशियन वोलते हैं इस एलफा और यह किसकी प्रॉपरटी होगी मटेजियल की प्रॉपरटी हो मटेजियल अब इस क्रोपरटी ऑफ मटेरियल का रोड है चाहिए वो एक मीटर का हो चाहिए वो कि अगर आइरेंड और पार्टिकल हो दोनों का अल्फा यह कि इसकी है मटेरियल के और यह तो अल्फा होते हैं बहुती ही स्मॉल नंबर होते हैं जान की बावर माइनस फाइब तो यह बात है कि अगर एक मीटर आइरन की रॉड है लोहे की आइरन की रॉड अगर एक मीटर की है तो उसका तेम्परिचर जोंप पांसु डिग्री बढ़ाते हैं कि तो उसमें इंक्रीज इन लेंद्ध होता है सिक्स एम्म कितना सिक्स मिलीमीटर यह पांसु डिग्री तेम्रिचर वढ़ाने पर आयरन का लेंद्ध कितना वढ़के आता है सिक्स एम्म यह मतलब रियल डेटा है तो अब तुम समझ लीजिए कि जो अलफा है जो लीनियर एक्सपेंशन का कोफिशेंट वह बहुत ही इस्म के लिए करने जा रहे हैं यह मुस्त एम्म रेंज के एक्सपेंशन की भी बात करना चाहते हैं ठीक है ऐसा नहीं होगा कि एक मीटर की रॉड लाएं दस डिग्री गरम कर दिया दो मीटर की रॉड लेके जा रहे हैं ऐसा नहीं है आपका जो इंक्रीज इन अमांट है वो बहुत ही इसमॉल ना के बराबर राइट यानि मैंने क्या टेटा दिया कि आईरन में पांसो डिग्री टंप्रिचर बढ़ा होगी तब जाके सिक्स एम इनक्रीज इन लेंड होगी अगर इनिशलन कितनी यह वन मीटर यह घूँए तो गयाकर सिक्स मिली मीटर इंक्रीज होता है तो खैने UP इसकी प्लाइंट कैसी लिखếu लिए मत्यूप इनिशेंट लेंज अर्ड़ करतó इनिशियल लेन्द में इन्गे जिल एड़ गर दू00 फाइनल लेन्ध बराबर कि हacak इनिशियल लेन्ध फ्लास इनिशियल लेन्ध अल्फा डिल्टा टी C by so कि भलाइ वही मैंति लिख साकते हैं रहारेक्ट फाइनल लेंथ पराबर इनिशियल जन्द कौमन लेलो one प्लास अल नोट डिजरी सलसियस पार है तो फ टीस का मतलब क्या होता है माइन अगर हीटिंग का केस होता नंबर पार नूबर इनिसियल होता होता तो यह पूरा नंबर बन से बढ़ा फाइनल लेंद लेंद से ज्यादा लेकिन अगर यह कूलिंग का केस्ट होगा तुमने डाउन करा है तो फाइनल टेम्टरिचर काम है इनीशियल ज्यादा है तो बताओ डिल्टाटी अपने आप में कैसा नंबर निगेटिव अरे डिल्टाटी क्या होता है फाइनल माय ल्न से काम से काम तो यह लेंद कॉंट्रेक्शन का कैस हो जाएगा यह हीटिंग के लिए भी आई फॉर्मूला कूलिंग के लिए भी आई फॉर्मूला चाहिए हम टम्रिजर बढ़ाएं चाहिए घड़ाएं डिल्टा टी का मतलब है फाइनल टम्रिजर माइनस तो यह अपने आप यहां साइन एड़्जेस्ट होता रहेगा अब बोलो यह यह बताओ चेंजन लेंद्थ है और वह फाइनल लेंद्थ है ठीक है यह बताओ कौन सी मटेरियल की बात करें हमने का जो बन डामेंशनल ऑबजेक्ट है उनमें हम कौन से एक्सपंसन देख रहे हैं लिनेर एक्सपंसन उसके लिए कोपिशेंट डाया कौन हैं लेकर दूसरा है दूसरे अइरिया एक्सपंसन यह फिरिशी का दूसरा नाम गौर्भी कि चलर है कर प्टील इक्समिट Awesome आए कि एरिया एक्सपेंशन को ही हम लोग क्या बोलते हैं सुपरफिशियल एक्सपेंशन कि यह बताओ किन बोड़ी के लिए पढ़ेंगे हम लोग जो टू डामेंशनल होंगे मटेरियल जो मास जो होगा मटेरियल वह एरिया में फैला होगा तो लाइक रेक्टेंगलर प्लेट स्क्वाइर प्लेट इस तरीके के जो अब्जेक्ट होंगे डेस्क है इन सब के लिए हम लोग क्या पढ़ेंगी कौन सा एक्सपेंशन एरिया रिंग के लिए क्या पढ़ेंगे रिंग की सरकंफ्रेंस के लिए क्या पढ़ेंगे एरिया की लीनियर क्योंब सरक्प्रस लेंद होता है एरिया के लिए क्या पढ़ेंगे एरिया इक्स्पंसल सुपर्फिशियल मालना लुद्ध यह कोई अब्जेक्ट है यह कोई प्लेट है यहां देखा यह जो सैड़ेट पार देखा रहा हूं यह पूरा मटेरियल है यहां पर मास है बूरा तो इसका इनिशियल एरिया यह नौट है एक्टी इनिशियल एक्वल्टू टी नौट डिग्री सेल्सियस ठीक और यह मटेरियल एक्सपंसवल मटेरियल है हम गया हमने इसका टेम्परेचर डिल्टा टी राइज कर दिया तो यह बताओ एक्स के एक्समेंट करेगा वाई के लॉंग दी तो इसका फाइनल से पे वह कुछ ऐसा होने वाला है ऐसा अगया यह एक्स वाई दौनों डामिंसन में इंक्रीज करेगा ऐसा हो जाएगा इसका फाइनल से तो मैं तुम से कहूं जो इनक्रीज एन एरिया है डेल्टा ए उसे अधार लिखना है बराबर करके फिट्र पाली प्रपोर्शनल डू इनिसेल एडिया spr सीधा बोलन डेल्टा एबराबत इनीशियल एरिया बीटा डेल्टा टी और इस बीटा को हम लोग बोलते हैं सुपर्फिशियल या एरिया एक्स्पेंशन कोफिशियर और इसकी भी वही उनेट है पार डिग्री सेल्सियस ठीक है तो व्याहिए तो ग्रम थाइनल एरिया लेखें कैसे लिए अपान्ले डिया बराबर इनीशियलifique दरिया एड़ कर दाए तो व्यक्रैज झाऑं पी इनיל एक्सपेंशन रेदिटा डेल्टा टी तो फाइनल एरिया बराबर आ गया, इनिशियल एरिया कमन ले लो, वन ब्लस बीटा डिल्टा टी, यह आ गया फाइनल एरिया का एक्स्प्रेशन, यह इनिशियल एरिया, एक टेम्परेचर टी नौ डिग्री सल्सियस, यह फाइनल एरिया, एक टेम्परेचर टी नौ ब्लस ड 30 degree Celsius अच्छ आप तीजरा मालो थ्री डामेंशनल को यह अबजेक्ट है जो बॉल्यूम में एक्सपेंड कर रहा है एक्स के लोग वाई के लोग जैड के लोग तीन वडामेंशन फैल रहा है तो उसके लिए हम लोग बढ़ेंगे बॉल्यूम एक्सपेंशन राइट अज़र टेपरिटर बढ़ाने पर लेंद बढ़ जाएगी एरिया बढ़ जाएगा बॉल्यूम भी बढ़ जाएगा मास थोड़ी बदलेगा मास नहीं बदलेगा अखब बढ़ेंगे। है ठीक है अब देखिए अब अले में बॉल्यूम एक्सपेंशन है वोल्यूम एक्सपेंशन है यह हम लोग थ्री डाइपेंशनल अबजेक्ट मान लोगे कोई है क्यों वाइड है ऐसे 3D मैं यह एक्स के लॉंग भी बढ़ेगा वाई के लॉंग भी बढ़ेगा और जैड के लॉंग भी बढ़ेगा इसका इनिशियल वॉल्यूम वी नॉट है अट इनिशियल डंपरिचा टी नॉट डिग्री सल्सियस हमने स्कोर डेजम डिट टी टम्परिचेर हीट कर दिया तो वताओ अगर इस डे zeigt करेंगा है एक्सके लॉंग भी फैलेगा वाइके लॉंग भी फैलेगा और जेड के लॉंग भी फैलेगा तो तो क्या ये 3D में बॉल्यूम को एक्स पंसनुन desafi तो इंक्रीज इन वॉल्यूम फिर से तीन बातां पर डिमेंड करेगा बनाबर लिखन डारेट क्या लेको बदाओ इनिशियल वॉल्यूम गामा डेल्टा टी और यह जो गामा है यह हमारा है वॉल्यूम एक्सपन्सन कोपिशेट अगरा हम आप से कहा है फाइनल वॉल्यूम क्या होगा बताओ फाइनल वॉल्यूम इनिशियल वॉल्यूम में इंग्रीज इन वॉल्यूम एड़ कर दो तिस फाइनल वॉल्यूम आएगा इनिशियल प्लास इनिशियल गामा डिल्टा टी फाइनल वॉल्यूम आएगा वी इनिशियल कॉमले लो वन प्लास गामा डिल्टा टी यह आएगा क्यों राइट यह बदा हमारा इनिशियल वॉल्यूम जो है यह इनिशियल टम्परेचर पे दा और जो फाइनल बॉल्यूम है फाइनल टमटरिचर टी नौट प्लस जिल्टा टी पर होगा और जो गामा है उसे हम लोग बॉल्यूम एक्सपंशन कोपिशियंट इसका भी यूनिट क्या होगा पर डिग्री सेल्सियस राइट अब देखो सवाल में बुलो हमसे चलागी क्या करते हैं कि हमें बीटा नहीं देते हैं उन्होंने एक माले इसका एरिया मतारे बढ़ए कि तो तुमीं प्रिया के लिए कहाए यह पिल्फा właśnie कैशी के लिए में तो उसका लेनएट चोपिशन अलपा कोफिशन दो आई कि लोग जो लेंग देवो आई रहने माल लोगने इसका अलवा टू तो अब हमें पैता वीटा ने खालना पड़ेगा पहले इन टर्म अलफा बने अलफा डू तो उसके लिए में बढ़ना पड़ेगा रिलेशन बिवीन अलवा बीटा एंड गामा चैटिन अलिए रिले रिलेशन बिवीन अल्फा वीटा एंड गामा रिलेशन बिवीन अल्फा वीटा एंड गामा अल्फा वीटा गामा में रिलेशन निकालना चाहरे रहे है ठीक ध्यान देना हमसे कोई कहें यह एक स्टुक्च्छर आए जसमें हमने के वाइक्स के लोंग अलाग मटेरियल य के लोग अलग मटेरियल है से त्यार यहां यहां वह अब ये हमने चार रोड लगा रखी है इसे ठीक है यह मनलो इसका लूनियर एक्सपेंसन ऐल्फा-वन और इसकीzerा माल लो यह 11 टिक यह बताओ इसका लेंद मालों ल्टू और इसका एक्सपेंशन कोफिशियंट अलफा टू कि ठीक है कि ऐसे हमान लीजेए कि अलबावन अलबादू अलग अलग मटेरियल है अलग मटेरियल है तो हमने एक्स के लोंग को अलग मटेरियल इस्तमाल किया गया रहिए अवछंण आप देखें अगर्माप से कहें यहां पर को थे शियूर्स जयूंद है अलफादू एनन किन इसकी एक मार्ण f slavery हम आपसे का तिये हैं कि उसका एरिया कितना बढ़ा इन इसलीया कितना है अभी कि अतलो ल कि म्लीटा है मिवाने। है हमनों ने बोचना तो चमने में तो हुई हुआ है कि它 works तो यह थे वह थे यह झाल सकते हैं लिड़ी टी सस्क्राइब तो तुमको एक्स के लाउंग जो मटेरियल है उसका लीनियर एक्सपंसर को भी चैन्ट तो तुम कर असर अलफा वन अलफा टू के टम्स में क्या निकाल लो बीटा अच्छा मालूप हम से कहते हैं फाइनल एरिया बताओ डेल्टाटी टेपरिचर बढ़ाने के बाद फाइनल बीटा डेल्टाटी यानि कुल मलाके बात कहां टक रही है बीटा पे तो बीटा निकालो इंटम्स ऑफ अलफा बने अलफा अब जो तरीका में बताने जा रहा हूं उसे ध्यान सुनों बीटा किसका एक्समेंशन को पिशियंट है एरिया का तो पहले एरिया का फंक्सन यह जो भी स्ट्रक्चर दिया गया है आप उसके वहले एरिया का फंक्शन लिप डाली बताओ उसका एरिया क्या है वह बहुत बढ़िया एलवन इंटू एलटो बढ़ाने पर यह एलवन कॉंस्टन रहेगा कि बदलेगा यह यह भी यह भी अच्छा तो जो कॉंटिटी टे सब्सक्राइब है यह तो आप दौन तरफ लोग लेजिए कि क्या करिए पलेंगे लोग जब यह मटिपलाई या डिवाइड वह पॉंटिटी जो टेंपरेश्चर बदल रहे हैं अगर वह मटिपलाई यह दिवाइड में थो दौन तरफ लोग लेए लोग लिनस कि कि में आ तो टम्रेटर के साथ बदल रही है अगर वो मुल्टिप्लाइए डिवाइट में तो दोनों तरह लोग तो यहां पर दोन तरह लोग लिया दिया क्या होगे लोग ए बराबर बोलों यहां क्या बन जाए लोग लग लग प्लस लोग लटू यह तो बनेगा आप गभाओ यह एरियाा टेमरिजर्डीड़ कसाद डिफ्रैंशिवल अगला स्क्राप्रेंशेट करदीजिए ईक उम इडज्री Resource टू लतुह Scandin dt एच लिखा जाएगा बोलो लोग 11 का क्या होगा वान अपान l1 dl1 अपान dt यह हुआ वान अपान l2 dl2 अपान dt यह आया गोड़ सो देखो गोड़ सो देखो वान अपान इंदीर क्या चीज़ है कि अधी कि डाव डिफेरेंशियल चेंज इरिया विद रिस्पेर्ट्टी तो अगर हम डेल्टाटी टेम्टर suvodhate थे तो इरिया में इंखरी डेल्टाटी तो अगर दी टेम्टर बढ़ाएंगे तो एरिया में इंखरीज E greeting औरिया आज यह निचेंज है तो यह फाइननाइट जींज तंगर हम टम्रेटार Common चैंज करेंगी तो एरिया मिव हां और अब्रनु चेंज करेंगे एरिया में भी कश दूकर तो ढूछ कि लिख thế भू माते जाल्दी बोल है अगल शहोmm DT नीचे क्या है DT इधर आधर चलो बोलो बोलो जल्दी बोलो बन अपोन L1 DL1 क्या लग होगे L1 इनिश्यल लेंद्ध अल्फा बन DT अपोन DT अरे बेटा DL1 का मतलब है Differential Increase in L1 प्लास 1 अपोन L2 DL2 क्या होगे L2 अल्फा टू DT अपोन DT पूरे से DT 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 कट गया एरिया भी कट गया इधर L1 L2 कट गया गोर सो देखो क्या आरा इधर बीटा बराबर बोलो क्या रिलेशन आया बीटा इधर इक्वल टू अल्फा बन प्लास अल्फा टू तो सुनो भाई द्यान से इस स्ट्रक्चर का जो एरिया एक्स्पंशन को भी शेंट हो क्या आगया अल्फा बन प्लास अल्फाटो अब तुम चाहिते तो यहां ठाड लिख सकते थे इंग्रीज इंट इन एरिया विल कोला टू इनिश्यल एरिया आप अलवाग वन प्लास अल्फाटो डिल्टाटी आप यह से लिख सकते थे हम ईचा बोलगा है को दिख्का देखिया है कुरिकट अब धर यह रिस आया in case of one I so tropic object for Isotropic object yeah Isotropic expansion and their own for Isotropic Expenser I should look a मतलब हम इसओ फोल खुर दैमेंजों में मतरीयल से मतलब यह अलुमीनियुम तो यह भी तो आल्फा मन बरावर बर आवर ये को기 किसा ग्ह yüz मिनिता अफिता अब अखिला etr बीटा कर एसच्व वान इस्टो टू है ए अलफा और बीटा कर एसच्व जो बने किसके लिए होता है आइसे ट्रोप एक आपजेक्ट के लिए यह हर डामेंन सन्में अगर सेम है तो अल्फाबीटा करेस्टियो बने क्षू टू हो जाएगा कोईड़ा उट्ट पका आगे बढ़ा जै तो जो हम लोग रट लेते हैं अलफा बीटा करेशियो बन इस्टू टू यह किसके लिए है आइसोट्रोपिक आइसोट्रोपिक मतलब पूरे में यूनिफॉर्म अट्रियल है आए रहने तो पूरे में है ठीक है अगर अलग अलग होगा तो हमें फिर उसमें स्ट्रक्चर दे है अलग है आए आए इस्टू बड़ ऑगा पूरे में है अलग हैं आए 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 तो यह हैं आए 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 चलिए ध्यान दीजिए मालों हमाँ आप से यह कहा है हमारे बास एक क्यूवाइड है और इसके हर डामिंशन है अलग-अलग मैटेरियल है ऐसे यह मालों एलवन लेंथ इसके आप दो यह तो यह यह लिए लिन अलटू इसका एक्स्पांशन और फटी इसका आप अलग-अलग-ज़ा यह का है बना हुआ एक्स के लोग-ग-लाग-बोटेरियल-जड़ के लॉग-अलग-बडेरियल हम आप चेका है हम इसकी वाइड को डेल्टा टी टेंपरेचर बढ़ा दिये तो बताओ इसका जो फाइनल वॉल्यूम होगा क्या लिखोगे तुम फैनल वॉल्यूम इनिश्यल वॉल्यूम वन प्लास गामा डेल्टा टी सवाल कहां पर आ रख फसरा है गामा तो गामा निकालना पड़ेगा टॉम सो अलफा बान अलफा टुएंड अलफा ते गामा किसका कोविशियन जो बॉल्यूम का लिए तो गलत बात है सब अच्छे तुम्हारा वीडियो देख रहे हैं अलाइए यहां वहर अगरम बात करें बदो बॉल्यूम का फंक्सलिको पहले बॉल्यूम बराबर क्या हो अगरा आप समझदार है तो इतने में समझ गहां होंगे अगला स्टेया है कि डिफ्रेंशेट्ट बिद रिस्परक्ट टू ताइम इजेए विद रिस्परक्ट टू टाइम कर दो जाटने पर्दो फर्क नहीं पड़ता फंक नहीं पड़ता थेक्ए यह तैमडरेचर बढ़ाओगे तो टाइम भी बदलेगा तो टेमड़ेटर जाद लेंद बदल र 1 upon l1 dl1 upon dt 1 by l2 dl2 upon dt 1 by l3 dl3 upon dt यहीं तो लिखने लिका जानेगा अपदेखो विटा अब मैं वैलू रखने जा रहा हूं तो वन अपॉन वी डी भी क्या लख होगे वी गामा डी टी अपॉन डी टी गरावर वन वाई लवन डी अलवन क्या लख होगे लवन अलफा 1 डी टी अपॉन डी ती इधर बोलो 1Y L2 DL2 चेंग इन लेंथ L2 L2 अलफा 2 डी ती अपॉन डी टी और यहाए 1Y L3 DL3 विजएगा L3 अलफा 3 डी टी अपॉन डी ती तो यहां सब दो वी गट गया डी टी गट गया गामा आगया गामा बनाबन अगर अगर L1 डी टी गट गया तो अलफा 1 प्लास अलफा 2 प्लास अलफा 3 यागया गामा अ बोलो भाई मानस तरफाड़ी बिदाए है क्या यह गामा यहां रख सकते हैं यास लेकिन अगर आईसोट्रोपिक एक्सपेंशन हुआ इन कैस अफ आईसोट्रोपिक एक्सपेंशन अलफा बन अलफा डू अलफा 3 Давайте सब बराबर एंग één किसके बराबर ऑन्म Works तो गामा बाबर रा अल्फा तो गामा हो गया 3 अल्फा बोलो अगर गामा 3 अल्फा तो बताओ अल्फा बीटा गामा कर इस्यों लिए उन मेस्टू। उन इस्टू टू ठीन कुए वृण शो anno eg infin- वह रिखर आइज़ इस टू-ट्री है तो अलफा फिटा कामा बन लो सब्रीना है वान गौन सहसंद है इस टू-ट्री किपाबर माइनस फाइव है तो बीटा कितना हो गाँगा अलभा एंपॉइंट टू इन्टो टैन्ट किपावर माइनस वाइब टाइम गामा कितने टाइमस थ्रे टाइमस अब अलफा वो जाएगा किया मैं महालुफ दिनवा समझ आप बताना जाए अचेक बाव थो अगर कभ दूंखकर को इसा लग रहा है कि आप देखके बतादेंगे कि इसका बीटा इता है इतना गामा इतना देखके बता देंगे करते इतना किने के बाद उम्मीद है लिग आपको बता देना चाहिए बदाएगा मालोम आप सेंगा हमारे पाल एक सिलिंडर है एक सिलिंडर है अ यह किझ मीर में यां इसका स्केक्ट को के फिर्टी में वान इसका इसके एक ऐन्ष्यक्त को विशनलugen हिस्का डॉपायन्व को ब evolしく अईज्द सुलिक्ट atiques बीटा क्या होगा किस का बीटा इसका बीटा कि एरिया एक्सपंशन को बीटा होगा वो कितना होगा है तो आप देखो तुम्हें नहीं समझना रहा है तो सुनो अध्यान से तुमने एरिया का फंक्शन क्या लेखा टू पाई आरेच क्या स्ट्रेप था किला तोरो तराफ लोबन में लोग बराबर लॉग टू पाई प्लस लॉग और प्लस लॉग एक हाई का चलो एक बार और लिख देना है समझाने के लिए लॉग के बराबर इदर देख लो पर समय लोग नूट करना बाद में लॉग आर प्लस लॉग एच जहां रोख दो कि बस समझ में आगे वहीं से करना बंद कर देंगे अगला स्टेप क्य बाइच पॉस्टन नंबर टूपाइच ऑस्टन नंबर डिवरेंसेशन जीरो इस इटावार इसका डिडी एपॉन डीटी तक लोग कैसे बास हों गए वही गजर परदिट पास नहीं जेए वराफ हण एडीवाएटी इसका डिएवन सेशन जीरू प्लस लोगार के डिएट क्या होगा बन अपॉन आर डी आर अपॉन डीटी प्लास बन अपॉन एच दी एच अपॉन डीटी इतना लखना एक दम सही है बता बेटा यहां बोलो डीए को क्या लखोगे एच बीटा डीटी एच से तीटी यहां क्या बचा बीटा शचल डी और अलफा बन डीटी तो यहां क्या बचे का क्या लखोगे क्या इच अलफागल आप चलो यारह तो सनो हमारा तरीका क्या है डायर्क्ट करने का कि आपने देखा यह फंक्सन है कि अब इसको देखके मनम सोचो कि अगर लॉग लेंगे तो लॉग लॉग तूपाइप लॉग रॉग लॉग है इसका डिफ्रेंसेशन दो जीरू हो जाएगा इधर से बचेएगा बन भाई यार डियर वाई डीटी फट्वाइश डीएच वा लिए पाई आर स्कॉयर एच बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया इस बॉल्यूम का एक्स्पेंशन को पिशेंट गामा लिखना चाहता हूं डारेक्ट लिखना चाहता हूं मैं नहीं करूंग आप क्या लॉग लेंगे यास्टू अलफा बन प्लास अंप्राइट उसांज म अगले बार नहीं करेंगे लॉग भी बनापन लॉग पाई प्लस टू लॉग आर प्लस लॉग है ऐसे लगते हूं है अधा है अब दो डिफरेंशेट कर दो वित रिस्पेक्ट टू प्रेचर इसका डिफरेंशेट रह नवाई भी दीवाई डीटी यह 0 यह हूं है 2YR डी आरा मॉन्डिटी वान वाइएच और यागे डी एचा मॉन्डिटी ठीकर टेस्ट में बरक्पाव एनर्जी के भी स्वाल होंगे कुछ कुछ प्यार दो हो गए एक ही में एक ही में फोर्स फ्रिक्शन और वारक एनर्जी उसी में रहेगा मंदे वहां मंदे को अब देखो इसे डिफ्रेंशेट कर दो तो मैलू रखो जरा ये बन माई भी यह जाएगा वी गामा डीटी अब तो समझ में आ रहा होगा यार टू भाई यार डी आरो गया आर अलफा वाल डीटी लिवन माई एच यह हो गया एच अलफा टू डीटी क्यों आपाउं डीटी है वी कट गया डीटी कट गया तो गामा अब रहाबर है रहा हम से कोई भी सवाल पूछ लीजिए हुआ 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 है अगर हम आप सका है एक रिंग है इसकी रिडियस का एक्सपेंशन कोफिशेंट अल्फा आर है इस रिंग का रिडियस का एक्सपेंशन कोफिशेंट क्या है अल्फा आर तो मैं तुम जगा हुआ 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 बास तो क्या मता करते हो यह फॉपाइ लोग लोग सी लॉप थो पह प्लागर का यहां जो अलवा होगा सरकंफरेंस का क्या और वार्पर तो क्या में यह अदॉर लिख सकता हूं फाइनल सर कंफरेंस बर फो कि इनिश्याल सर्कंफ्रेंस वान प्लास अल्फा रेडियस डिल्टा टी क्योंकि हमको बता चल गया सर्कंफ्रेंस का अल्फा वही है जो रेडियस का कि अगर आप इतना समझ गए तो बताओ भई अगर आप इतनी बात हमारी समझ गए हैं हम आपसे थोड़ा वाचीत और कर सकते हैं मालूम आपसे कोई रिगुलर बॉडी है कोई रिगुलर बॉडी रिगुलर बॉडी है प्रदाओ इसका मुमेंट आप इस एक्सिस के बाओ से बीटा तो एक कॉंस्टन नंबर होता था था भीटा एम आर स्कॉर यह बीटा को एक्सपेंशन को भीशें ना समझे लेना अगर रिंग होगा तो बीटा बान डिस्क होगा दो हाफ और डिस्पेर होगा तो टू बाई फाइव कुल मिला के कॉंस्टेंट अगर हमका इस रेगुलर बॉडी का रेडियास का एक्सपेंशन को भीशेंट अल्फा है वेडाओ तो बदाओ अगर हम इसे हीट करएंगे तो बताना जाए तूम मुझे इंद रेडियास इपने बढ़ेगा तो यह मास एक्सस एप्रूटेशन से दूर चला जाएगा और मास एक्सस और रोडेशन से दूर जाएगा मुमेंट अपनेर्शिया बढ़ जाएगा तो भला हो जाएगा तो वही मास मास तो बदलेगा नहीं वहीं मास अब इस से से दूर दूर फैल गया नहीं रेडिएस है का नुटेश आपपिसेंट अलफा may तो मोमेंट ऑप इनर्शिया का एक्सपंशन कोपिशेंट तू अल्फा बहुत बढ़िया यह बीटा एम पूरा कॉंस्टेंट लॉग लोग लोग आई बराबर लॉग बीटा एम प्लस टू लॉग आर डिफ्रेंशियट करो तो यहां से बचेगा अच्पंशन कोफिशेंट ऑफ मूमेंट ऑप इनर्शिया उदर बचेगा त्व अल्फा तो क्या मैं डार लिख सकता हूं final moment of inertia बनाबर बोलो दो दिजे initial moment of inertia 1 plus 2 alpha delta T बल्कि हम यह भी लिख सकते दे delta I increase in moment of inertia initial 2 alpha delta T क्यों बढ़ा क्योंकि mass access of rotation से दूर फैल जाएगा अज़िए एक सवाल जैमेंस में था वो सवाल रख करके दिखाई ही पहले जैमेंस में एक सवाल आया था बहुत ही असान सवाल है अज़िए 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 इसको गाले लखे इपांलग है कटीना को एई ऀंफर में ऐउनिफ कर्शोर के एउनिफर्म solid brass sphere a uniform solid brass sphere uniform solid brass sphere is rotating is rotating with angular speed omega 0 is rotating with angular speed omega 0 rotating about angular speed omega 0 about a diameter about a diameter if its temperature if its temperature is now increased if its temperature is now increased by hundred degrees Celsius if its temperature now increased by hundred degrees Celsius what will be what will be its new angular speed what will be its new angular speed ralph a brass kadiya 2 into 10 give our minus 5 per degree Celsius alpha brass kadiya gya what will be new angular speed yeah so I'll probably do more so try to run some of the time you try to run a blue कैसे करेंगे है क्या कुंसर्प लगाएंगे है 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 क्या वहीं दो तो क्या प्रिछले दो दिन में बढ़ा है आध से नहीं होगा के लिए प्रिछली क्लास में बढ़ा तुम दो प्रिछली दो क्लास याद करी मना पिछली और आज की कल और आज मना पिछली जो भी क्लास हुई थी क्राइए है से सब्सक्राइब इधर देखो यह था बैले क्यों इस फिर एना एज गुम्राइब इसका इनिशियल मोमेंट आप इनर्शिया आई नॉट है माल लोग उमेगा नॉट से घूम रही है ठीक हमने टेम्रेचर बढ़ा दिया डिल्टा टी कितना है तो इसका साइज बढ़ा हो जाएगा इसका मोमेंट आप इनर्शिया भी बढ़ जाएगा फाइनल मोमेंट आप इनर्शिया तो इसका जो उमेगा है फाइनल यह हमें निकालना है क्या लगा दें हम एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन हम लगाने चले एंगुलर मोमेंट conservation about about cm axis judy da you can tell us come at love I initial I not omega not final moment of inertia or omega final even a good translation I know I know I know the omega not omega not but the final moment of inertia initial moment of inertia one plus for the moment of inertia expansion coefficient 2 alpha 2 alpha delta t Korea omega final I know I know cut gya I am only why I am about final angular speed I love the moment final angular speed omega not initial upon 1 plus 2 alpha value 2 into 10 power minus 5 delta t value hundred omega final dego kya gya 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 omega not upon 1 plus 4 into 10 an urban power minus 3 tue me how you do if I'm go it's too hardsolant and how I am going to beuve it's aEn Silent स्वाल घंड फॉन करना विहम नां एक सवाल देखीये अब सुन थो में दो सवाल दे रहां ध्यान देनाव इनए को नहीं कुछ भी देखो नथा नाइन्टीटू आपाँट्टीटू अपाँट्व जिरो जिरो यह बन पॉंट्ट जिरो जिरो फोर करो यह नाइन्टीटो इ देवाइट वाला की मुल्टिप्लाइग यह आपने का मुल्टिप्लाइग वाला हमाया ली ज़्याद हासाल है तो हम वही करेंगे यहां यह हमसे व्हाल नहीं हो पारा घ्ला लाग दो कुछ गलत तो नहीं किया अब रगाई अब यह वन गया वन स्की पावर एन बैनुमियल फिरम पॉर एन इंडेक्स पड़ा है आपने तो बदाओ रहा वान प्लस एक्स पावर एंड वाइन इन्डेक्स क्या होता बोली है महानस्तर पार्टी कापी मैच का स्लेवास तुमारा बढ़िया चल रहा है जानगारी है कि पीछे का कितला तयार है यह भी देखते चलो बदाओ लिए कि उतकर सब पीछे का भूल रहे हो गया करत बात है एक्सपेंसर मुली हो ऐसे है फाई नहीं इसकर एक्सवार यहां मुली को शर्चे चलने हैं कि बढ़ा हैं न माइनस वाल एक्सट स्क्वार ऑफॉरल टू प्लस एनन वाइन एन वाइनश एन स्टू एन माइन वाइन झालतु एक्सी ओंबाट बढ़ाएं न थिया तो स्क्राइट से पढ़ा हैं चले खेल अब सुनुई य 1 प्लस X की बावर N, N की जगह कितना है? माइनस 1 X की जगह कितना है? 0.004, चलो इसको expand करना हूँ, ध्यान दू उम्हें करना बाहर, 1 प्लस NX, तो यह माइनस 0.004 1 प्लस NX, अगला step क्या होगा? N, N-1 X स्क्वार, 0.004 का स्क्वार, तो यह पहले ही 0.4 इंटू 10 की बावर माइनस 3 है, तो यह हो जाएगा 16 इंटू 10 की बावर माइनस 6, तो बदाव यह टेंडिंग टू 0, तो हम यहीं पे खतम करतेंगे, ग्रैकेट, तो यह टेंडिंग टू 0 चले जा रहे हैं, क्योंकि यह नंबर बन से जतना छोटा है, स्क्वार करने पर क्यूब करने पर वैल्यू और छोटी होती चले जाएगे, बहलो, तो बताव ओमेगा फाइनल बराबर कितना रहे हैं, पॉइंट नाइन नाइन शिक्स ओमेगा नॉट देखलो चेक लिए या रहे हैं, यह आंसर था, अब तुम सोचो महानस्तर पाड़ी, सोचो 100 डिग्री टेम्रिचर बढ़ाया, ओमेगा में इतना चेंज आया, ओमेगा नॉट से कितना हुआ, पॉइंट नाइन नाइन शिक्स, ना के रहा है, पॉइंट जिरू जिरू फूर, तो हम लोगों का जो डिसकेसर होना बहुत ही स्मॉल चिंज के लिए चल रहा है, कोई दिकत, अगला सवाल लखे, अगला सवाल बीजेई मेंस में आ चुका है, चीक है, मैं स्कूर अफ करने जा रहा हूँ, अब देहन दीजिए, सवाल लखे, अऐडिल गैस, कॉस्चन लगो, अइडिल गैस, फॉलो दा प्रोसेस, अइडिल गैस, फॉलो दा प्रोसेस, अइडिल गैस, फॉलो दा प्रोसेस, P T square equal to constant, P T square equal to constant, जहांबर k कोई constant number है, P, क्या चीज है, कर अदिए अप्रेशर घंप्रेश को फॉलु किया है जिस प्रोस्टिक कर लोग है प्रैसर इंटू टम्परिचर का स्कौयर का हमेशा क्या रहेगा इन िर्वल कर से जर्ट अधर निच्टिक एह का बेंवर ऋबसटें प्रास्ट लोग चार प्रोसेस स्टेंडर्ड बढ़ते थे आइसो बारीक आइसो कोरीक आइसो थर्मल एडियाबैटिक उन चार में यह नहीं है राइट यह कोई जनरल प्रोसेस है जो इस लोग को अभी कर रहा है आगे लखें फाइं फाइं वॉल्यूम एक्सपंशन कोपिश्यंट गैस आपको उस गैस का बॉल्यूम एक्सपंशन को फिसेंट बताने को पहां गया है ऑपस ने देखिए को सग्रावर एक वंतंपरिचर को घॉर्टो अपन टेंपरिचर है मैगा मैं कोटो थी्ए अपन टेंपरिचर में लास्ट अधाभा एक कोल्टो फोर अपन जल्दी से ट्राइ करिए